पाँच राजियों के विधान सभा चुनाव में निराशा जनक प्रदर्शन के बाद कॉंग्रिस की नजरी अब लोग सभा चुनाव पर हैं पिशले लोग सभा चुनाव में उसे अपनी परंपरागत सीट अमैठी में भी हार का सामना करना पड़ा पाटी मात्र एक राय बरिली की सीट पर जीत दर्ज कर पाई इसलिए इस बार पूरे जोर जोर से काफी पहले कॉंग्रिस न तयारियां शुरू कर दी बैटक में पार्टी के राश्टोय अध्यक्ष, मलीक आरजुन खडगे, सोनिया गांधी, गाहुल गांधी, प्रेयंका वाडरा समेथ, अन्य वरिश, नहीता, लोग सभा चुनाव की तैयारियों को लेकर मन्थन करेंगे खास बात यहीं कि आगामी 20 दिसंबर से भारेज जोडो की तरज पर यूपी जोडो यात्रा शुरू होने वाली है इस बैटक में इस पर भी चर्चा होगी, प्रदेश रध्यक्ष, अजयर आर तमाम राजनुतिक गतविधियों की जानकारी देंगे पार्टी सुत्रों का कहना है कि सुबे में दूसरे दलों से गड़ बंधन और सीट शेरिंग को लेकर भी खास बमर्श होगा असी सीटों में से कितनी सीटों पर कॉंग्रिस चुनाव लड़ेगी और दूसरे दलों को कितनी सीटे मिलेंगी पार्टी सुत्रों ने बताये कि राज्यों में चुनावी तैयारियों के साथ जातिय समय करणों को लेकर भी चर्चा होगी आपको बता दे कि लोगसबा चुनाओ में इस सीट शेरिंग को लेकर आगामी उन्यस दिसम्बर को विपक्षर इडिया गटबंदन की बैठक है और इस बार कॉंग्रिस के सामने उत्रप्रदेश में रायबरिली की सीट बचाने के साथ अमेटी की सीट पर जीत दर्ज करने का भी बड़ा दबाव है इसके लावा गटबंदन में शामिल पार्टी सपा सीट शेरिंग को लेकर कॉंग्रिस को आग दिखा रही है और ऐसे में यूपी कॉंग्रिस के नेताओं की बैठक मात्वपूर्ण मानी जा रही है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रही है हमारे साथ और देखते रही है यूस ट्विट्व